हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जिसे आप घर के ही कुछ सामान से बना सकते हैं। यहाँ तक कि आप छोटी मोटी फ़ंक्शन में बना सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है, किसी को पता ही नहीं चलेगा कि ये घर का बना हुआ है। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो आज हम इस रेसिपी को बनाएँगे सूजी से। उसके लिए एक कप सूजी लेना है। अब एक कढ़ाई में डेढ़ कप पानी डालेंगे। एक कप सूजी में डेढ़ कप पानी डालना है। अब इस पानी को अच्छी तरह से गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। अब ये पानी पूरी अच्छी तरह से गर्म हो गया। अब इस पानी में नमक डाल देंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ में ही जो हमने सूजी रखा था उस सूजी को आधा डालेंगे एक बार में। आधा डाल के पहले अच्छी तरह से मिक्स करेंगे कि लम्स नहीं पड़े, इसलिए आधा आधा करके डाल रहे हैं। बस अब ये मिक्स हो गया। जो बचा हुआ सूजी है फिर से डाल देंगे। अब डाल के सूजी को पकाना है, तब तक पकाएँगे जब तक इसका दानेदार पूरा अच्छी तरह से चिकना नहीं हो जाए, सॉफ्ट हो जाए। अब ये सूजी पूरी अच्छी तरह से पक चुका है। पकने के बाद क्वांटिटी भी बढ़ जाता है, उसी हिसाब से आप सूजी का मेज़रमेंट करें। तो देखिए अब कढ़ाई में बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है। तो अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। ऑफ करके थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। अब ये सूजी ठंडा हो गया। अब इसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसमें कुछ ग्रीन वेजेस डालेंगे। तो सबसे पहले डालेंगे आधा शिमला मिर्च बारीक कटा हुआ, एक टुकड़ा गाजर, इसको भी हमने बारीक काटा है, साथ में ही आधा प्याज, थोड़ा सा उबला हुआ कॉर्न, आधा चम्मच कटा हुआ लहसुन, एक चम्मच चिली फ्लेक्स, एक चम्मच ऑरिगेनो। नमक डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब इसमें एक चौथाई चम्मच डाल देंगे काली मिर्च पाउडर, जिसको हमने कूट के लिया है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। मिक्स करते टाइम सूजी में पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। यदि लगे कि थोड़ा सा हाथ में चिपक रहा है तो आप थोड़ा सा हाथ में तेल लगा लें। अब देखिए सभी चीज़ अच्छी तरह से मिक्स हो गया। अब लेना है एक क्यूब चीज़ का। आप अपने स्वाद के अनुसार या फिर टेस्ट के अनुसार जितना इच्छा है उस हिसाब से आप चीज़ को ग्रेट करके डाल दें। आज मैं यहाँ पे एक ही क्यूब चीज़ डाल रही हूँ। यदि आपके पास चीज़ नहीं है तो आप बिना चीज़ का भी बना सकते हैं, वो भी बहुत टेस्टी लगता है। तो देखिए अब हमने चीज़ को ग्रेट कर लिया है। अब चीज़ डालने के बाद फिर से एक बार मिक्स कर लेते हैं। अब ये पूरा अच्छी तरह से चीज़ इसमें मिक्स हो गया है। अब क्या करना है, छोटा छोटा सा पोर्शन लेना है नींबू से छोटे साइज़ का। अब इस तरह से हाथ से गोल करेंगे, गोल करके एक बॉल के शेप में बना लेंगे।
बस इस तरह से सारे को बनाना है। अब मैं आपको एक पीस और बना के दिखाती हूँ। फिर से छोटे साइज़ का पोर्शन लेंगे, थोड़ा सा लेना है और इस तरह हाथ से गोल कर लेंगे। अब जैसे भी करेंगे आसानी से हो जाता है ये गोल। बस अब ये भी बन के रेडी हो गया। अब इसी तरह से हम बाकी का भी बना के रेडी कर लेंगे। अब सारे बॉल हमने एक साइज़ का बना के रेडी कर लिया है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा दिख रहा है ये सूजी का बॉल। आप चाहें तो इसके अंदर चीज़ को स्टफ्ड करके भी बना सकते हैं। अब लेना है मैदा का स्लरी और ब्रेड क्रम्स। तो एक बॉल को मैदा के स्लरी में इस तरह से डीप करेंगे। एकदम पतला स्लरी रखना है, बिल्कुल भी घुलेगा नहीं क्योंकि ये सूजी का बना हुआ है। अब इस तरह से ब्रेड क्रम्स से कोट कर देंगे। इसमें बहुत ज़्यादा ब्रेड क्रम्स भी नहीं लगता है। जैसे हम लोग चीज़ बॉल बनाते हैं ना, बस वैसे ही बनाना है। अब देखिए एक कोट हो गया, दूसरा भी सेम इसी तरह से करेंगे। बहुत ही आसानी से हो जाती है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। बस इसी तरह से सारे को ब्रेड क्रम्ब से कोट कर देना है। अब ये सारे बॉल रेडी हो गए हैं, ब्रेड क्रम्ब से हमने कोट कर दिया है। आप चाहें तो इस तरह से स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं। अब इसे हम डीप फ्राई करेंगे। अब डीप फ्राई करने के लिए कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। जब तेल गरम हो जाएगा तो बस इस तरह से एक एक पीस करके डाल देंगे और गैस का फ्लेम स्टार्टिंग में हाई रखेंगे, फिर बाद में लो कर देंगे। अब एक एक बार करके पलट लेते हैं। तेल में डालने से ये बिल्कुल भी बिखरता नहीं है, बहुत ही अच्छी तरह से बन के रेडी होता है। अभी पूरी अच्छी तरह से गोल्डन कलर का हो गया है, आप देख सकते हैं। अच्छा सा कलर भी आ गया। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब ये सारा मज़ेदार सा सूजी बॉल बन के रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं बहुत ही इंस्टेंट बन के रेडी हो जाता है और एकदम काफ़ी टेस्टी लगता है खाने में। बिखरने का भी झंझट नहीं है, एकदम आसानी से बन के रेडी होता है और परफेक्ट बनता है। तो फिर इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। मैं आपको एक पीस तोड़ के दिखाती हूँ कि ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट बन के रेडी हुआ है। आप इसे केचप, ग्रीन चटनी किसी के साथ भी खा सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।